Hello guys, welcome to AG Media News. तो गाइस आज हम बात करेंगे पायरेट्स ऑफ कैरेबियन से रिलेटेड काफी कमाल के अपडेट के बारे में, साथ ही साथ बात करेंगे वीडियो की एंडिंग में काफी सारे कमाल के अपडेट के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, अपडेट काफी ज्यादा कमाल की है। ओके गाइस, तो सबसे पहले बात करते हैं पायरेट्स ऑफ कैरेबियन के अपडेट के बारे में। तो पहले के अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं कुछ। डिज्नी की इनसाइड रिपोर्ट ये थी कि पायरेट्स ऑफ कैरेबियन के टोटल पांच पार्ट आ चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखे तो जाके देखो। उससे पहले डिज्नी ने ये बोला कि पहले वो पूरी सीरीज को रिबूट करेंगे और then जिसमें हम पांच पार्ट में देखते आ रहे थे कि जिसमें कि एक मेल कैरेक्टर पूरी पिक्चर को लीड करता आ रहा था, यानी कि जैक स्पैरो, और उसका कैरेक्टर प्ले करते हैं जॉनी डेप। और then अब डिज्नी ने कुछ नया सोचा, वो कह रहे हैं कि पहले रिबूट करेंगे और then इस बार कोई मेल कैरेक्टर इसे लीड नहीं करेगा, एक फीमेल कैरेक्टर। और फीमेल कैरेक्टर का नाम आ रहा था कैरन का। अब कैरन कौन है? तो कैरन है नहीं, जुमानजी मूवी में काम कर चुकी है, एवेंजर्स मूवी में काम कर चुकी है, एंड गेम में, जो कि नेबुला का कैरेक्टर प्ले करती है, आप अच्छी तरीके से जानते भी होंगे। और उसी के साथ अब अपडेट आया बहुत ही ज्यादा डिफरेंट, और then उससे उम्मीद लग रही है जिससे कि आप जानकर खुश हो जाओगे। तो पायरेट्स ऑफ कैरेबियन के जो प्रोड्यूसर हैं जिमी, उन्होंने अभी हाल ही में ये चीज क्लियर कर दी। उन्होंने बोला कि पायरेट्स ऑफ कैरेबियन की अपकमिंग मूवी में मुझे खुद कंफर्म नहीं है कि जॉनी डेप रिटर्न होंगे या नहीं। उन्होंने ये चीज बोली। अब आपको कि इसमें खुशी की बात क्या है? भाई खुशी की बात यह है कि उन्होंने ये बोला कि पायरेट्स ऑफ कैरेबियन की अपकमिंग मूवी, उन्होंने ये नहीं बोला कि रिबूट, और then Johnny Depp का नाम लिया। अगर किसी प्रोड्यूसर, एक प्रोड्यूसर का मेन काम होता है मूवी में पैसा लगाना, और यानी कि वो उस मूवी का मेन मेंबर है, उसे इंपॉर्टेंट है कि वो कैरेक्टर कैसा लेगा, उस मूवी में कास्ट कैसी होगी और then उसकी स्टोरी कैसी होगी, यानी कि प्रोड्यूसर को ये सारी नॉलेज होती है। पर यहाँ पे पायरेट्स ऑफ कैरेबियन के प्रोड्यूसर ये बोल रहे हैं कि मुझे पता नहीं है upcoming Pirates of Caribbean movie में जॉनी डेप होंगे या नहीं। इसका मतलब ये रिबूट वर्जन नहीं हो सकता है, ये एक कह सकते हो डिफरेंट कैरेक्टर के ऊपर मूवी बना रहे हैं। और then Disney क्या कर रहा है कि पहले उन्होंने पांच मूवी बना दी एक अलग कैरेक्टर को लेकर, पायरेट्स ऑफ कैरेबियन के जैक स्पैरो को लेकर, जो कि कॉमिक बुक में मेन कैरेक्टर है। पर ऐसा नहीं है, अगर आप पायरेट्स ऑफ कैरेबियन की कॉमिक बुक को लोगे तो उसमें और भी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। तो शायद डिज्नी ऐसा कर रहा होगा कि जैक स्पैरो की अलग टाइमलाइन चल रही है और then वो एक फीमेल लीड कैरेक्टर जो कि पायरेट्स ऑफ कैरेबियन की सीरीज में इंपॉर्टेंट होगा वो उसे लेके भी मूवी बनाना चाहता होगा। और जो छठा पार्ट आएगा पायरेट्स ऑफ कैरेबियन का, उसमें शायद जॉनी डेप का एक कैमियो डालते हैं। तो ये प्रोड्यूसर शायद मे भी कहना चाहते हैं, जो कि मुझे पर्सनल अपना ओपिनियन ऐसा लगता है, तो इसलिए मैंने आपको अपनी पूरी डिटेल दी। अब बात करते हैं मैड मैक्स से रिलेटेड अपडेट के बारे में। तो मैड मैक्स की फ्रेंचाइज में टोटल चार मूवीज आ चुकी हैं, जिसमें कि दो हज़ार पंद्रह की रिलीज हुई टॉम हार्डी की मैड मैक्स सबसे हाईएस्ट रेटिंग मूवी गई है, छियानवे परसेंट करीब इसे रोटेन टोमेटोज मिले हैं। अब उस सीरीज का पांचवा पार्ट आ रहा है। अब उससे रिलेटेड एक और काफी कमाल का अपडेट ये है कि जो पांचवा पार्ट आ रहा है वो भी एक फीमेल बेस्ड कैरेक्टर के ऊपर होगा, जो कैरेक्टर आपको फोर्थ पार्ट में देखने को मिल चुका है, फ्लोरेसिया। अब वो ही फ्लोरेसिया की स्टोरी दिखाई जाएगी, क्योंकि अगर मैंने भी मैड मैक्स पर्सनली देखी थी तो फ्लोरेक्सिया हमें कुछ लड़कियों को जो कि आधे चीथड़े कपड़े पहनी होती हैं उन लड़कियों को बचाती हुई ले जा रही होती है, पर वहीं पर ही टॉम हार्डी यानी कि हमारा फ्यूरी मिल जाता है उसे, और then वहीं से जर्नी स्टार्ट होती है।
अब वो लड़की कहाँ से आई और then वो कितने सालों से कैद थी उन लोगों के बीच में, अगर आपने मैड मैक्स मूवी देखी है तो then ये काफी फैंस के मन में क्वेश्चन था, तो शायद अब उसका जवाब हम उसे इसके नेक्स्ट पार्ट में देखने को मिल सकता है। तो ये भी बहुत अच्छा अपडेट है। और then mad max की सीरीज आपने अभी तक नहीं देखी तो गाइस चारों पार्ट बहुत ही ज्यादा कमाल के, सभी की रेटिंग सत्तर से ऊपर है, देखो बहुत ही अच्छी मूवी है। उसके साथ बात करते हैं अब डिज्नी की काफी कमाल के अपडेट के बारे में। तो डिज्नी की एक मूवी है the lost empire Atlantis, जिसमें कि समुद्र के अंदर में एक ऐसा शहर दब जाता है और उसके ऊपर एक एनिमेशन मूवी बनी थी, तो उसका officially remake live action version बनना है, जो कि डिज्नी ने कंफर्म कर दिया। और then ये अपडेट मुझे पर्सनली क्यों पसंद है, क्योंकि वो बचपन में मूवी देख चुका हूँ और जब marveldc नहीं था स्पाइडरमैन को छोड़कर, तो मैं इन मूवीज को ही देखता था। अब उसके ऊपर एक लाइव एक्शन मूवी बन रही है तो मैं तो गाइस बहुत ज्यादा हैप्पी हूँ, क्योंकि अलादीन मेरी फेवरेट रही, लॉयन किंग फेवरेट रही और जंगल बुक ने तो दिल जीत लिया। तो गाइस बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड। और इसी के साथ एक और अपडेट आया डिज्नी प्लस की तरफ से। तो डिज्नी प्लस ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि पर्सी जैक्सन को वो ऑफिशियली रिबूट कर रहे हैं। जी हाँ, और जो भी अपकमिंग मूवी आएगी वो डिज्नी प्लस पर लॉन्च होगी। और उसी के साथ एक माइंड में क्लिक करके अभी वीडियो बनाते हैं, तो मैलिकेंट का सेकंड पार्ट डिज्नी प्लस पे आ चुका है हिंदी में, जाके देख लो। पहला पार्ट इंग्लिश में, पर वो भी डब हो रहा है, पर कोरोना वायरस के चलते वो कैंसिल हो गया। तो जैसे कि कोई डबिंग का पहला पार्ट का ऑप्शन आएगा मैं आपको बता दूंगा, पर सेकंड पार्ट आ चुका है डिज्नी प्लस पे, जाके देखो। चलिए अब बात करते हैं बहुत ही कमाल के अपडेट के बारे में, वो है स्टार वॉर्स से रिलेटेड। तो स्टार वॉर्स जिसने यूनिवर्स नहीं देखा है टाइमलाइन के अकॉर्डिंग, तो गाइस जाके देखो क्या कर रहे हो, आई बटन पे वीडियो मिल जाएगा, बहुत ही कमाल का यूनिवर्स है। तो पहला अपडेट ये आया है कि जिमी नाम का एक कैरेक्टर था एपिसोड थ्री में, जो कि रिवेंज ऑफ सिथ है नाम पूरे एपिसोड का, और then उसमें जिमी लिया को गोद ले लेता है। लिया कौन है? अगर आपने स्टार वॉर्स यूनिवर्स देखी है, वो एक प्रिंसेस है जिसने कि बागियों को एक नई उम्मीद दी फोर्थ पार्ट में। जी हाँ, और then लिया का जो स्टेप फादर है जिमी, वो अब आ रहा है कैसियन एंडोर टीवी सीरीज में। अगर आपने स्टार वॉर्स टाइमलाइन मेरी टीवी सीरीज देखी होगी तो उसमें मैंने क्लियर ही बताया था कि कैसियन एंडोर टीवी सीरीज आ रही है फ्यूचर की, और अब उसमें जिमी देखने को मिलेंगे, और जिमी लिया के स्टेप फादर भी हैं, यानी कि सौतेले पिता। तो अब वो उसमें हमें दिखाई दे रहे हैं, तो क्यों दिखाई दे रहे हैं, वो इतना इंपॉर्टेंट कैरेक्टर क्यों है? क्योंकि सभी जानते हैं कि लिया स्टार वॉर्स न्यू होप में हमें देखने को मिली थी डायरेक्टली। अब वो प्रिंसेस कैसे बनी, बागियों में सबसे टॉप लेवल पे कैसे आई, उन्होंने ट्रेनिंग कैसे ली, और जिमी जो उनके स्टेप फादर थे, सौतेले पिता थे, उन्हें कैसे पाला। क्योंकि सभी जानते हैं कि लिया के जो फादर हैं मेन, वो है डैड वेदर। जी हाँ, और वो लिया को एंड में पता चलता है, जो कि बहुत बड़ी बात है। तो guys Jimmy finally Cassian Andor T V series में देखने को मिलेंगे। उसी के साथ अगला अपडेट है मैंडोरियन सीजन टू से रिलेटेड। तो सभी जानते हैं कि मैंडोरियन सीजन टू हमें अक्टूबर में देखने को मिलेगा। और तो और मेरी कंप्यूटर स्क्रीन बंद हो चुकी है, तो एक सेकंड, ठीक है। तो अपडेट ये है कि मैंडोल सीजन टू से रिलेटेड आपने स्टार वॉर्स रेबल्स देखी होगी, उसमें एक एनिमेटेड कैरेक्टर है कैटन, जो कि अब हमें मैंडोल सीजन टू में देखने को मिलेगा। तो गाइस अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप कहोगे कि मैंडोल सीजन जब आप देखोगे तो कंफ्यूजन हो जाओगे, तो इसलिए कहता हूं कि पूरा यूनिवर्स देखो और प्लस एनिमेशन टीवी सीरीज देखना भी इंपॉर्टेंट है। तो कैटन जो कैरेक्टर हमें मैंडोल सीजन टू में देखने को मिलेगा, तो उससे पहले आपको रेबल्स देखनी पड़ेगी और कैटन का कैरेक्टर प्ले करने वाली है लाइव एक्शन में कैटी शेकॉफ, जो कि बहुत ही कमाल की एक्ट्रेस है। उन्होंने काफी सारी साइंस फिक्शन मूवी करी है, तो वो उसका कैरेक्टर प्ले करेंगी। तो मैंडोल सीजन टू भी बहुत ज्यादा कमाल का होने वाला है। अब बात करते हैं एक और काफी कमाल के अपडेट के बारे में, जो कि अभी हाल ही में एस एफ एक्स मैगजीन ने वंडर वुमन का ऑफिशियली कवर पेज लॉन्च करा, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। और उसी के साथ अब बात करते हैं फॉक्स और डिज्नी की तरफ से अपडेट के बारे में। तो फॉक्स ने डिज्नी ने मिलकर फाइनली पहले एक अपडेट दिया था कि उन्होंने फैसला करा है कि एक्स मैन न्यू म्यूटेंट्स को वो थिएटर में रिलीज करेंगे, बट उसी के साथ ये चीज मैंने आपको बता भी दी थी। और then update ये आया है कि एक्स मैन न्यू म्यूटेंट्स आपको अट्ठाईस अगस्त को इस साल थिएटर में देखने को मिलेगी। जी हाँ, और डिज्नी ने ये कंफर्म करा है अपनी तरफ से ऑफिशियली, और उन्होंने पोस्टर भी रिलीज कर दिया जो कि आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हो। तो गाइस ये थे वो काफी सारे कमाल के अपडेट। Then उसी के साथ अगर आपको ये एस एफ एक्स मैगजीन वाला वंडर वुमन का पोस्टर डाउनलोड करना है तो आप मेरे ट्विटर अकाउंट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और उसी के साथ गाइस अगर आपको कोई भी अपडेट कुछ ऐसा पता चलता है तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो करके बता सकते हो, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में क्रेडिट जरूर दूंगा। पर अपडेट डिफरेंट होना चाहिए और मेरे पोस्ट से मैच करना नहीं होना चाहिए, वरना फिर मेरे को क्या लगेगा शायद आपने मेरे को ही मेरा पोस्ट चेप दिया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है, बुरा मत मानना। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। तो कैसा लगा अपडेट, कैसा लगा वीडियो? अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हो तो चैनल को Subscribe करें, Facebook पे देख रहे हो पेज को लाइक करें। रियली में आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करो। जो बंदे इस वीडियो को नहीं देखे हो या तो उस पर थैनोस के हाथ मारो या पैर मारो, पर और कुछ मत मानना। बाय बाय, जा रहा हूँ।